Hello students, welcome to next video of electrostatics. Today we are going to discuss torque on dipole placed in uniform electric field. तो डायपोल के बारे में हमने पहले एक वीडियो किया था और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने डायपोल को अच्छे से नहीं समझा है तो एक बार आप डायपोल वाला वीडियो ज़रूर देखें, जिसमें डायपोल और dipole मोमेंट की बात की गई है। Okay, now torque on dipole placed in uniform electric field. तो मैंने एक इलेक्ट्रिक फील्ड ड्रॉ किया जो यूनिफॉर्म है, दोनों लाइन के बीच का इक्वल सेपरेशन एक फील्ड को यूनिफॉर्म दिखाता है, ठीक है। अब इसमें मैंने एक डायपोल को प्लेस किया। अगर सपोज हम डायपोल को इलेक्ट्रिक फील्ड के अलोंग प्लेस करें, ठीक है, अभी तो मैंने किसी एंगल थीटा पे प्लेस किया है, अगर इसी डायपोल को इलेक्ट्रिक फील्ड के अलोंग प्लेस करें तो ये क्यू ई फोर्स किधर लग रहा होगा, अलोंग द इलेक्ट्रिक फील्ड, क्योंकि आपको पता है कि जो पॉजिटिव चार्ज होता है उसके ऊपर लगने वाला फोर्स कैसा होता है, along the electric field. Reason क्या है कि इलेक्ट्रिक फील्ड का मतलब है कि इधर कहीं पॉजिटिव चार्ज है और इधर कहीं नेगेटिव चार्ज है, इसीलिए इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, लेफ्ट टू राइट में है। तो पॉजिटिव चार्ज पे लगने वाला फोर्स क्या रहेगा, टुवर्ड्स राइट, और नेगेटिव चार्ज पे लगने वाला फोर्स क्या रहेगा, टुवर्ड्स लेफ्ट। तो अगर हम इसे अलोंग द इलेक्ट्रिक फील्ड रखते हैं कुछ इस तरह से, देखो, तो ये जो कंडीशन होगी हमारी, ये किस तरह की कंडीशन होगी, इधर आपका क्यू ई फोर्स लग रहा है और इधर आपका क्यू ई फोर्स लग रहा है, ठीक है। तो ये एक स्टेबल इक्विलिब्रियम की कंडीशन होगी, ठीक है। लेकिन अगर हम इसको किसी एंगल पे सपोज, सपोज हमने इसको परपेंडिकुलरली रख दिया, तो परपेंडिकुलरली भी रखने से जो प्लस क्यू चार्ज होगा उसके ऊपर किधर फोर्स लगेगा, राइट में, और जो माइनस क्यू चार्ज होगा उसके ऊपर किधर फोर्स लगेगा, लेफ्ट में। तो नेट फोर्स तो ज़ीरो है। अगर वो वाली कंडीशन हम देखें, ये देखो इस तरह से मैंने किया, ये परपेंडिकुलर रखा है, तो ये क्या है हमारा पॉजिटिव चार्ज पे इधर का फोर्स टुवर्ड्स राइट और ये नेगेटिव चार्ज पे टुवर्ड्स लेफ्ट। तो यहाँ नेट फोर्स तो ज़ीरो है, ठीक है, नेट फोर्स ज़ीरो है, ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम की कंडीशन है। लेकिन ध्यान से देखिए, क्या नेट टॉर्क भी ज़ीरो है? टॉर्क आपको पता है ना, आर क्रॉस एफ, हमने पढ़ा हुआ था मैकेनिक्स में, ठीक है। तो समझते हैं, अगर आपको मैकेनिक्स भी अभी बिल्कुल अच्छे से ध्यान नहीं है तो एक बार समझने की कोशिश करते हैं। ये क्यू ई फोर्स क्या करेगा, इसको फिर से इस वाली कंडीशन में लाने की कोशिश करेगा, ऐसे खींचेगा, क्योंकि ये तो इसकी, इसके तरफ टुवर्ड्स राइट लग रहा है ना, और साथ में एक माइनस क्यू ई, मैंने माइनस नहीं लिखा, डायरेक्शन दिखा दिया तो ये माइनस ही हो गया है ना। तो ये नेगेटिव फोर्स इधर जो लग रहा है लेफ्ट में, ये क्या करेगा, इसको अलोंग दिस लाइन ऐसे लाने की कोशिश करेगा। तो ये दोनों अपोजिट फोर्स मिलके एक कपल की तरह बिहेव कर रहे हैं, ठीक है। कपल का कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा हुआ था क्लास इलेवेंथ में। तो दोनों मिलके क्या करेंगे, इसके ऊपर एक टॉर्क लगाएंगे, ये इसको क्लॉकवाइज रोटेट करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छे से क्लियर है। तो नेट फोर्स जीरो है, लेकिन यहाँ पे नेट टॉर्क जो है वो ज़ीरो नहीं है। तो ऑब्जेक्ट ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम में तो है, लेकिन रोटेशनल इक्विलिब्रियम में नहीं है। मतलब ये रोटेट करेगा। ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम का मतलब ये है कि ट्रांसलेशनली लीनियर डायरेक्शन में इसमें मूवमेंट नहीं होगा, लेकिन ये इस पॉइंट के अबाउट क्या करेगा, ये रोटेट करेगा, ठीक है। तो हम यही देखने वाले हैं कि इसके ऊपर नेट टॉर्क क्या अप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो अगर हम इस पॉइंट के अबाउट, मान लो इस पॉइंट को हमने कुछ एज्यूम कर लिया, पॉइंट ओ है, तो इसके अबाउट टॉर्क निकालना चाहते हैं तो देखो ये क्यू ई फोर्स है, ठीक है। तो क्यू ई फोर्स का टॉर्क पॉइंट ओ के अबाउट क्या होगा, क्या करते हैं बताओ, आर क्रॉस एफ। आर क्या होता है, perpendicular distance from the point about which we are applying the torque. उस पॉइंट से परपेंडिकुलर डिस्टेंस जिसके अबाउट हम क्या कर रहे हैं, टॉर्क अप्लाई कर रहे हैं। देखो टॉर्क या तो किसी पॉइंट के अबाउट होगा या तो किसी लाइन के अबाउट होगा, ठीक है। मतलब जब भी आप टॉर्क की बात करेंगे तो आप साथ में वो पॉइंट भी बताएंगे कि किस पॉइंट के अबाउट टॉर्क निकालना है या फिर किस लाइन के अबाउट टॉर्क निकालना है। तो अभी हम पॉइंट ओ के अबाउट टॉर्क निकालना चाहते हैं और ये पॉजिटिव चार्ज क्यू है, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखो, चाहे ये वाला डिस्टेंस चाहे ये वाला डिस्टेंस, दोनों सेम है ना। इस तरह से नेगेटिव चार्ज क्यू के लिए देखो, परपेंडिकुलर डिस्टेंस इस पॉइंट से ये वाला या ये वाला, दोनों डिस्टेंस सेम है। अभी देखो ये एंगल थीटा है हमारा, ठीक है, तो ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, 90 माइनस थीटा। ये ए है तो ये वाली साइड क्या हो जाएगी, ए साइन थीटा। आप इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं कि इस ट्रायंगल को देखिए, ये वाला ट्रायंगल, ठीक है, थीटा के साथ वाला कंपोनेंट कॉस, तो ये कॉस थीटा हो जाएगा और ये क्या आ जाएगा, ए साइन थीटा। तो सबसे सिंपल है समझना। या फिर अगर आप इसको 90 माइनस थीटा करके समझना चाहते हैं तो ये ए और कॉस 90 माइनस थीटा, थीटा के साथ वाला कंपोनेंट यही रहेगा ना, तो कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा। तो ये देखो, ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो ए साइन थीटा आ गया, ठीक है, और नीचे भी क्या आ गया, ये ए साइन थीटा। तो आपको क्या करना है, इस फोर्स को इस ए साइन थीटा से मल्टीप्लाई कर देना है, इसी को तो टॉर्क कहते हैं। अब देखो किस तरह के टॉर्क हैं ये। अगर plus charge, positive charge Q की बात करें तो ये इसके ऊपर एक क्लॉकवाइज टॉर्क लगा रहा है ऐसे, ठीक है, और ये भी क्या कर रहा है, क्लॉकवाइज ही लगा रहा है। तो दोनों इस डाइपोल को सेम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही मूव करना चाहते हैं, तो दोनों टॉर्क क्या होगा, ऐड हो जाएगा। तो ये देखो मैंने यहाँ पे लिखा है net torque acting about point O, point O के अबाउट नेट टॉर्क। तो Q E जो फोर्स है इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है हमारा ए साइन थीटा इंटू क्या लिखेंगे, क्यू ई। ठीक है, वैसे जो टॉर्क का फॉर्मूला होता है वहाँ पे हम आर क्रॉस एफ ही लिखते हैं। अगर आपको क्रॉस प्रोडक्ट देखना हो तो ये आर क्रॉस एफ होता है। और मैकेनिक्स में आपने बहुत अच्छे से पढ़ा था कि आर क्रॉस एफ और एफ क्रॉस आर में क्या फ़र्क होता है। ठीक है, ये क्रॉस प्रोडक्ट है, डायरेक्शन का फ़र्क हो जाता है। यहाँ पे आर क्रॉस एफ और एफ क्रॉस आर दोनों इक्वल नहीं होंगे क्योंकि दोनों के डायरेक्शन का फ़र्क हो जाएगा। दोनों के डायरेक्शन क्या हो जाएंगे, जस्ट अपोजिट। मैग्नीट्यूड तो इक्वल होगा लेकिन डायरेक्शन क्या होगा, जस्ट अपोजिट। क्लियर है? तो पॉजिटिव चार्ज क्यू के लिए torque A sine theta into Q E और नेगेटिव चार्ज के लिए A sine theta into Q E. मैंने यहाँ पे माइनस साइन क्यों नहीं लगाया, क्योंकि उसकी ज़रूरत नहीं है। दोनों फोर्स मिलके क्या कर रहे हैं, एक कपल बना रहे हैं तो नेट टॉर्क प्रोड्यूस कर रहे हैं। माइनस लगाने से तो जीरो हो जाएगा ना। ठीक है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे माइनस क्यू ई नहीं लगाऊंगा। अगर आपने डायरेक्शन दिखा दिया टुवर्ड्स लेफ्ट तो फिर माइनस लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये हो गया A sine theta into Q E, दोनों को ऐड कर दीजिए तो क्या आ जाएगा, two A Q E sine theta. ठीक है, अब टू ए क्यू बताओ क्या था, dipole मोमेंट, हमने बहुत डिटेल में पढ़ा था dipole मोमेंट के बारे में। इसका डायरेक्शन नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ होता है। ठीक है, तो फिर से आप देखिए कि क्या ज़रूरत थी dipole मोमेंट की। इस टू ए क्यू को हम क्या लिख पाएंगे, पी, तो पी साइन थीटा। इसका मतलब जो टॉर्क है वो स्मॉल ए या क्यू पे डिपेंड नहीं कर रहा। ठीक है, इस फॉर्मूले में ए और क्यू ज़रूर है लेकिन ये केवल पी पे डिपेंड करता है, क्योंकि अगर मैं इस फॉर्मूले में सपोज ए को ए बाई टू कर दूं और क्यू को टू क्यू कर दूं, मतलब जो सेपरेशन है सेंटर से उसको मैं हाफ कर दूं और जो चार्ज है उसको टू टाइम्स कर दूं, फिर भी टॉर्क क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो इसीलिए आप ये नहीं कह सकते कि सेपरेशन पे डिपेंड कर रहा है या फिर चार्ज पे डिपेंड कर रहा है, सेपरेशन और चार्ज के मल्टीप्लिकेशन पे डिपेंड कर रहा है। ठीक है, तो टॉर्क क्या आ गया हमारा, पी ई साइन थीटा। आप इसे पी क्रॉस ई भी लिख सकते हैं। ठीक है, ये वेक्टर का फॉर्म है। तो डिपेंडिंग अपॉन कि किस तरह के प्रॉब्लम आप सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, अगर वेक्टर के फॉर्म में पी और ई की वैल्यू गिवन है तो आप टॉर्क निकाल सकते हैं, या फिर पी और ई का मैग्नीट्यूड गिवन है और उनके बीच का एंगल गिवन है तो पी साइन थीटा से आप टॉर्क निकाल सकते हैं। ठीक है, अब देखो इस थीटा की दो तरह की वैल्यू हो सकती है। वैल्यू तो बहुत सारी हो सकती है लेकिन हम दो तरह के केस लेंगे जो स्पेसिफिक केस है। एक बार हम थीटा की वैल्यू ज़ीरो लेंगे जो मैं एक्सप्लेन भी कर रहा था, ठीक है, और दूसरी बार हम क्या लेंगे, थीटा की वैल्यू 180 लेंगे। तो 180 वाली कंडीशन और जीरो वाली कंडीशन, दोनों कंडीशन हम वन बाय वन करके देखते हैं। तो ये देखो थीटा इक्वल टू ज़ीरो, तो ज़ीरो वाली कंडीशन क्या होगी, जो electric field का डायरेक्शन है, ठीक है, उधर हमारा पॉजिटिव चार्ज क्यू आ जाएगा, तो इसके ऊपर फोर्स क्या लग रहा है, क्यू ई इधर लग रहा है, और नेगेटिव चार्ज पे क्यू ई इधर लग रहा है, तो नेट फोर्स क्या हो गया इसके ऊपर, ज़ीरो हो गया। नेट टॉर्क भी क्या हो गया, ज़ीरो हो गया, क्योंकि अब ये स्टेबिलिटी गेन कर चुका है, अब इसको बेंट होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जब ये ऑलरेडी ऐसा बेंट था तब उसको क्यू ई इधर लेके आया और माइनस क्यू इधर लेके गया।
तो अब ये कंडीशन कैसी है? Stable equilibrium, the dipole is in stable equilibrium, ठीक है। अगर ऐसी कंडीशन है तो कोई मूवमेंट नहीं होगा डायपोल में, एज इट इज़ वो electric field में पड़ा रहेगा, ठीक है। If theta equal to 180 degree, इस पॉजिटिव चार्ज क्यू को अपोजिट इधर ले जाओ और नेगेटिव को उधर ले जाओ, ठीक है। तो ये अपोजिट कंडीशन है, कंडीशन इक्विलिब्रियम की है। ये देखिए, ये कंडीशन इक्विलिब्रियम की है, नेगेटिव चार्ज क्यू है तो क्यू ई फोर्स किधर लगेगा? Electric field के अपोजिट डायरेक्शन में लगता है ना, तो electric field के अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है। हमने डायपोल को चेंज नहीं किया, electric field का ही डायरेक्शन चेंज कर दिया, ठीक है। आप चाहें तो इसी डायग्राम को इस तरह से भी दिखा सकते हैं कि पॉजिटिव चार्ज क्यू आप इधर ले आए और नेगेटिव चार्ज क्यू आप इधर ले गए, ये electric field का डायरेक्शन था, ठीक है। तो पॉजिटिव चार्ज पे इधर क्यू ई लगेगा और नेगेटिव चार्ज पे इधर क्यू ई लगेगा, तो दोनों डायग्राम सेम है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पहली कंडीशन में डायपोल मोमेंट और electric field का डायरेक्शन सेम था, अब की बार डायपोल मोमेंट और electric field का डायरेक्शन क्या है? अपोजिट है। तो कंडीशन ये भी इक्विलिब्रियम की है, लेकिन ये अनस्टेबल है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर मैं इस इक्विलिब्रियम की कंडीशन से इसको मैं थोड़ा सा भी ट्विस्ट कर दूँ, ठीक है, किसी भी एंगल से ट्विस्ट कर दूँ, तो क्या होगा? ये नेगेटिव चार्ज इधर आ जाएगा और ये पॉजिटिव चार्ज इधर आ जाएगा, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज पे electric field के डायरेक्शन में फोर्स लगने लगेगा, तो वो इसको रोटेट कर देगा, फिर से कपल जनरेट होगा और वो इसको रोटेट कर देगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की क्लास में आपको सब कुछ अच्छी तरह समझ में आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए thank you so much.